Good day to all of you. मैं उम्मीद करता हूँ अभी तक आपको जो सिखाया गया है, वह सभी आपको याद होगा और उसका उपयोग आप भविष्य में भी करेंगे। इस क्लास में आप प्रैक्टिस के साथ साथ कुछ नया भी सीखेंगे, लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि वीक की पहली क्लास में कुछ नया सिखाया जाता है और उसके बाद उसका अभ्यास करते हैं। आपने अभी तक जो भी सीखा है वह स्प्रेडशीट के महत्वपूर्ण भाग है, क्योंकि भविष्य में आप इसे ऑफ़िस के कार्यों के लिए उपयोग में ला सकते हैं, जो कि आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। आइए क्लास शुरू करने से पहले कुछ रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं, अगर आप दो चित्र अथवा उससे अधिक चित्रों को एक बार में कैसे सेलेक्ट करेंगे? दो अथवा दो से ज़्यादा चित्रों को सेलेक्ट करने के लिए आप पहले उन चित्रों को फॉर्मेट मेन्यू के ग्रुप में बनाएँगे और उसके बाद किसी भी चित्र पर क्लिक करेंगे तो वह पूरा चित्र सेलेक्ट हो जाएगा। क्या आप बता सकते हैं लिंक टू एक्सटर्नल विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? लिंक टू एक्सटर्नल विकल्प की मदद से आप किसी भी सीट में डिफाइन की गई रेंज को उस सीट पर इंसर्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं फ्लिप विकल्प से क्या होता है? फ्लिप विकल्प के द्वारा अपने ऑब्जेक्ट को रोटेट कर सकते हैं। यह दो प्रकार से होते हैं, जैसे कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। क्या आप बता सकते हैं सम इफ़ और सम इफ्स में क्या अंतर होता है? सम इफ़ का उपयोग आप जब करते हैं, अगर आपको किसी डेटा में से किसी एक कंडीशन के द्वारा उसका टोटल अथवा सम निकालना चाहते हैं तो आप सम इफ़ का उपयोग करते हैं। sumifs formula का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आप किसी डेटा से दो या दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार उसका सम अथवा टोटल निकालना चाहते हैं तो आप इसके लिए sumifs formula का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं काउंट इफ़ और काउंट इफ्स का उपयोग क्यों करते हैं? काउंट इफ़ का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आप किसी डेटा में से किसी एक कंडीशन के अनुसार किसी कॉलम अथवा रो में से उसे काउंट कराना चाहते हैं तो आप काउंट इफ़ का उपयोग करेंगे। काउंट इफ्स फार्मूला का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आप किसी डेटा के रो अथवा कॉलम में से किसी डेटा को दो या दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार काउंट करना चाहते हैं तो आप काउंट इफ्स फार्मूला का उपयोग करेंगे।
अपने सीट के लार्ज और स्मॉल वैल्यू को निकालने के लिए क्या सिंटैक्स उपयोग करेंगे? लार्ज के लिए आप equal to large number list N bracket close और स्मॉल के लिए equal to small number list N syntax का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं मैच फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? मैच फॉर्मूला के द्वारा आप अपने डेटा में से किसी वैल्यू को मैच करा सकते हैं या उसके पोजीशन को जान सकते हैं। इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to match search criteria semicolon lookup array semicolon type bracket close. अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और बताए गए किसी भी एक तरीके से फ़ाइल को ओपन करें। आइए अब आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज की क्लास में आप सभी पिछले क्लास के view menu, insert menu, format menu और फॉर्मूलाओं का अभ्यास करेंगे। अब आप अपने स्प्रेडशीट पर डेटा को बनाएँ अथवा सामने दिए गए डेटा की तरह अपनी शीट पर डेटा को टाइप करें, जिसमें एम्प्लॉय नेम, आईडी और अलग इंफॉर्मेशन दिया हुआ हो। अब आप एक एक करके पिछली क्लास के सभी फॉर्मूलाओं का अभ्यास करेंगे। अब आप मैच फॉर्मूला का उपयोग करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो सामने दिखाए जा रहे वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से मैच फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। मैच फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? हमने यहाँ पे आईडी और पोजीशन यहाँ पे लिखा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे आईडी 344 टाइप किया। हमें इस 344 की पोजीशन फाइंड करना है कि कितने नंबर पे है, इसका पोजीशन क्या है। इसके लिए हमें मैच फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। इक्वल टू मैच हमने यहाँ पे टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, सर्च क्राइटेरिया जिसकी पोजीशन हमें फाइंड करना है उसको हमने सेलेक्ट किया, सेमी कॉलन, फिर लुकअप एरे जहाँ से हमें इसकी पोजीशन फाइंड करना है कि इस लिस्ट के अंदर इसकी वैल्यू, इसकी पोजीशन क्या है। फिर टाइप ज़ीरो हमने यहाँ पे टाइप किया तो हमें एग्जैक्ट मैच चाहिए, और फिर ब्रैकेट क्लोज एंटर बटन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री फोर फोर की पोजीशन थर्ड है, तो यहाँ पे थर्ड आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप मैच फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपने डेटा में से किसी एक नाम के अनुसार उसका टोटल करके दिखाएँ।
अगर टोटल करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं सम इफ फार्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक लिस्ट है, लिस्ट में हमें जो किसी एक नेम का सिर्फ सम करना है, किसी जैसे यहाँ पे हमने आकाश सेलेक्ट किया, सिर्फ आकाश का ही यहाँ पे जो वैल्यू है उसका टोटल करके दिखाए, तो उसके लिए हम सम इफ फार्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले इक्वल टू टाइप करेंगे, उसके बाद हम सम इफ टाइप करेंगे। हमने यहाँ पे equal to sum if bracket को स्टार्ट, फिर यहाँ पे रेंज पूछ रहा है तो हम नेम वाले कॉलम को सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि हमें इसमें से एक पर्टिकुलर नेम जिसका आकाश है उसका हमें सिर्फ टोटल करके दिखाना है, तो इसीलिए इसको सेलेक्ट किया, सेमी कॉलन, फिर क्राइटेरिया, क्राइटेरिया में जिसका भी आपको टोटल करना है उसको आप सेलेक्ट करेंगे। हमने यहाँ पे आकाश को सेलेक्ट किया। जो ये नंबर है सम रेंज जिनमें से आपको सम करना है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने गुड़गांव वाले ऑप्शन जो कॉलम है जो वहाँ पे नंबर्स हैं उनको हमने सेलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका टोटल करके यहाँ पे आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे तीन आकाश हैं, वन टू थ्री, यहाँ पे तीन आकाश हैं और इन टोटल इन तीनों का जो टोटल है, एक में फोर थाउजेंड, एक में फाइव फोर जीरो फाइव और एक में five four zero one. In total इनको तीनों को टोटल करके यहाँ पे वैल्यू आ गया। तो इस प्रकार से सम इफ फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपने डेटा में से किसी एक नाम के अनुसार उसका एवरेज निकाल कर दिखाएं। अगर उसका एवरेज निकालने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से एवरेज इफ फार्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इस लिस्ट के अंदर जो आकाश है, सिर्फ हमें आकाश का जो एवरेज नंबर निकालना है, तो उसके लिए हम एवरेज इफ का उपयोग करेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं आकाश लिखा। अभी हम इसकी वैल्यू निकालेंगे, जो एवरेज निकालना है वो हम एवरेज निकालेंगे यहाँ पे कि इस लिस्ट के अंदर कितने बार आकाश है और जो इसकी यहाँ पे टोटल जो प्रोडक्टिविटी है, जैसे कि यहाँ पे गुड़गांव है, गुड़गांव के अंदर उसकी जितनी भी सैलरी बन के आई है उसका हम एवरेज निकालेंगे। तो हमारे पास डेटा है, पहले से आप देख सकते हैं जो हमने डेटा को टाइप किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो बार आकाश है लिस्ट के अंदर और यहाँ पे दो इसकी अलग अलग वैल्यू है। हमें उसका एवरेज निकालना है। इसके लिए हम Equal to average if type किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, पहला रेंज पूछ रहा है तो यहाँ पर रेंज सेलेक्ट करेंगे, जो नेम वाला ऑप्शन है उस रेंज को हमने सेलेक्ट किया, सेमी कॉलम क्राइटेरिया। अब जिस नाम का भी आपको एवरेज निकालना है उस नाम को आप सेलेक्ट कर लें। हमें आकाश के निकालना है तो हमने यहाँ पे आकाश को सेलेक्ट किया, फिर से सेमी कॉलन लगाना है, फिर एवरेज रेंज, जिस नंबर का भी आपको एवरेज निकालना है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जो मैंने गुड़गांव वाले में है उसको हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर बटन प्रेस करेंगे तो इस लिस्ट के अंदर जितने भी आकाश है और उसकी जो भी यहाँ पे नंबर है उस नंबर का यहाँ पे आपको एवरेज करके यहाँ पे दिखा देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप किसी एक नेम को आप उसका एवरेज निकाल सकते हैं if formula, average if formula की मदद से। इस प्रकार से आप एवरेज इफ फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपने डेटा में से किसी एक नाम को काउंट करके दिखाएं कि वह उस डेटा में कितनी बार आया है। अगर आपको काउंट करने में कोई समस्या हो रही हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से काउंट इफ फॉर्मूले के बारे में सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे जो नेम है, नेम वाले कॉलम को हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। जैसा वीडियो में देख सकते हैं, हमें एक चेक करना है जो आकाश है वो लिस्ट में कितनी बार काउंट हो रहा है, अरुण है वो लिस्ट में कितनी बार आ रहा है, सूरज कितनी बार, इन सभी को हमें इस लिस्ट के अंदर काउंट करना है कौन कितनी बार रिपीट हो रहा है। तो इसके लिए हम काउंट इफ फार्मूला का उपयोग करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले equal to count if bracket को स्टार्ट करेंगे। जो भी रेंज है रेंज को हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे नेम वाले ऑप्शन को सेलेक्ट किया, जिसे हमें फाइंड करना है, जिसे हमें काउंट करना है उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। हमें आकाश को फाइंड करना है तो हमने यहाँ पे आकाश को सेलेक्ट किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री टाइम्स यहाँ पे आकाश आ गया। इस लिस्ट के अंदर जितनी बार भी आकाश है वो यहाँ पे काउंट करके बता देगा। इसी प्रकार से आपको अरुण, सूरज या सचिन इनको टाइप करना है, काउंट करना है इनको, तो आप यहाँ पे क्लिक करें और राइट साइड में दो बार क्लिक करें तो इसका ऑटोमेटिक यहाँ पे सबका आ जाएगा, सबको काउंट करके यहाँ पे बता देगा। तो इस प्रकार से आप काउंट इफ फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपने डेटा से किसी एक का एवरेज निकालें जिसका नाम और आईडी एक ही हो।
अगर एवरेज निकालने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें। अगर किसी नेम और एक ही आईडी का एवरेज निकालना है, जैसे कि आप इस डेटा में देख सकते हैं, यहाँ पे नेम है और आईडी है। आप चाहते हैं कि नेम और आईडी सेम होना चाहिए, सिर्फ़ उसी का एवरेज आए। इसके लिए हम एवरेज इफ़ फार्मूला का उपयोग करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एवरेज इफ्स फार्मूला टाइप किया इक्वल टू पहला एवरेज रेंज आ रहा है। जो भी आपका यहाँ पे रेंज होगा, जो भी आप जिसका आप एवरेज निकालना चाहते हैं, जिस नंबर का, चाहे वो यहाँ पे गुड़गांव हो, पुणे, दिल्ली, बेंगलुरु या टोटल इन सब का अगर इनमें से किसी का एवरेज निकालना चाहते हैं, वो आपका रेंज हो जाएगा जिसमें से आपको निकालना है। अगर आपको टोटल में से निकालना है तो आप इस टोटल वाले कॉलम को सेलेक्ट कर लें। हमने इस टोटल वाले को कॉलम को सेलेक्ट किया सेमी कॉलम जैसे कि आपको जानते हैं एवरेज इफ्स है, वो दो कंडीशन के साथ काम करेगा। तो यहाँ पे आपको दो कंडीशन देना होगा। पहला कंडीशन जो नेम वाला है, हमने रेंज को सिलेक्ट किया। इसके अंदर हमें एक नेम जिसकी आईडी सेम हो, सिर्फ़ उसका एवरेज निकाले। तो हमने इस रेंज को सिलेक्ट किया तो यहाँ पर उसके बाद सेमी कॉलन और क्राइटेरिया देंगे, जिसका आपको नाम निकालना है, जिस नेम आपको निकालना है। तो हमने यहाँ पे आकाश सेलेक्ट किया, हमें आकाश का एवरेज निकालना है। पहला कंडीशन हमारा ये हो गया। फिर हमने यहाँ पे सेमी कॉलम लगाया। अब यहाँ पे रेंज टू आ रहा है। रेंज टू जैसे कि आपको आईडी सेकंड आईडी में से जो सेम नेम और सेम आईडी के साथ आना चाहिए तो हमने आईडी वाले कॉलम को सेलेक्ट किया। तो हमारे सेकंड रेंज हो गए सेमी कॉलम लगाया और क्राइटेरिया कौन सी आईडी का आना चाहिए यहाँ पे? हमने वन टू थ्री ये सिलेक्ट किया। इसका मतलब ये हमारा सेकंड कंडीशन हो गया। पहला कंडीशन जिसकी आईडी वन टू थ्री हो, सिर्फ़ उसी का यहाँ पे एवरेज निकाल के दिखाए। हमने ब्रैकेट को क्लोज किया एंटर बटन प्रेस किया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इस लिस्ट के अंदर दो आकाश हैं, जिसकी आईडी वन टू थ्री है। इसका टोटल आकाश नीचे आप देख सकते हैं वन टू थ्री और इन दोनों का टोटल। इन दोनों का टोटल करके जो एवरेज वैल्यू आएगा, जो एवरेज आंसर आएगा, वो यहाँ पे आ जाएगा। तो इसकी औसत वैल्यू दोनों की है। तो इस प्रकार से आप एवरेज इफ्स की मदद से किसी एक नेम और एक आईडी का एवरेज निकाल सकती हैं। अब आप सभी किसी कॉलम में डेट ऑफ़ बर्थ इंसर्ट करें और फिर सभी के दिन जैसे कि संडे, मंडे के फॉर्मेट में दिन को निकालें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इनका उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से, टेक्स्ट फॉर्मूला की मदद से जो भी डेट है उसको डे में कन्वर्ट करना सीखते हैं कि उसको डे में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अगर आपने डेट टाइप नहीं किया है तो आप वीडियो में देख के जो डेटा में है, डेटा में से देख के आप डेट को टाइप कर सकते हैं। हमने यहाँ पे पहले ही डेट ऑफ बर्थ जो है हमने वो टाइप, उस कॉलम को टाइप किया था। तो हम यहाँ पे देखते हैं कॉलम में डे, डेज नाम, डेज नेम लिखा। तो अब इसके लिए हमने सबसे पहले इक्वल टू टेक्स्ट, जो भी डेट है उस डेट को हमने सेलेक्ट किया, सेमी कॉलन। अभी हमें फॉर्मेट देना है। अगर आपको पूरा नेम लिखना है जैसे कि मंडे, तो आप फोर टाइम्स देंगे। अगर आपको शॉर्ट में लिखना है एम ओ एन तो थ्री टाइम्स डी टाइप करेंगे। हमें पूरा कंप्लीट करना है तो हमने यहाँ पे फोर टाइम्स डी टाइप किया। डबल कोट के अंदर आपको करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने डबल कोट के अंदर स्टार्टिंग डबल कोट और उसके अंदर फोर टाइम्स डी क्लोज, फिर से डबल कोट और ब्रैकेट को क्लोज किया। तो यहाँ पे मंडे यहाँ पे लिखा आ गया। अगर बाकी सभी का आपको लिखना है तो उस पर क्लिक करें और राइट साइड में जो हल्का सा बटन है ड्रॉप डाउन, उस पर डबल क्लिक कर दें। जितने भी नीचे के डेट है उन सबको यहाँ पे डेज लिखा हुआ आ जाएगा। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ये सारे यहाँ पे वैल्यूज आ गया, डे का नाम लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से आप टेक्स्ट फॉर्मूला की मदद से कोई भी डेट है उसको आप डे में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब आप अपने डेटा में से सबसे लार्ज वैल्यू के बाद सेकंड लार्ज वैल्यू और सबसे स्मॉल वैल्यू के बाद सेकंड स्मॉल वैल्यू को निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से लार्ज और स्मॉल वैल्यू और स्मॉल फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे रैंक टाइप करेंगे, वन टू थ्री हमने यहाँ पे टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने फाइव तक काउंट किया। सबसे पहले हम जो मैक्सिमम वैल्यू है, मैक्सिमम वैल्यू को हम निकालेंगे। जैसे कि आप जानते हैं मैक्सिमम वैल्यू को निकालने के लिए हम मैक्स फॉर्मूला का उपयोग करते हैं। तो रैंक वन में जो सबसे पहले जो रैंक वन में सबसे बड़ी वाली संख्या आएगी, जो सबसे बड़ी संख्या है वो आएगी, तो उसके लिए हम मैक्सिमम फॉर्मूला को यूज करेंगे, equal to max bracket start, जो भी नंबर है उस नंबर में हम सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इसको सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज और एंटर बटन दबा दिया। तो इसके अंदर जो भी सबसे बड़ी संख्या है वो यहाँ पे आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमें सेकंड नंबर की वैल्यू निकालना है, थर्ड नंबर का और फोर्थ नंबर और फिफ्थ नंबर की वैल्यू निकालना है। तो इसके लिए हम लार्ज फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। इक्वल टू लार्ज जो डेटा है, जो रेंज है, उस रेंज को हमने सेलेक्ट किया। तो यहाँ पे रैंक पूछ रहे हैं तो हमें सेकंड मैक्सिमम वैल्यू निकालना है तो हमने सेकंड यहाँ पे सेलेक्ट किया और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर बटन दबा दिया। इसके राइट साइड में हमने कॉपी यहाँ पे क्लिक करके डबल क्लिक किया, जिससे वो कॉपी डाउन हो गया बाकी सबका। यहाँ पे थर्ड नंबर की मैक्सिमम वैल्यू फोर्थ नंबर की मैक्सिमम वैल्यू और फिफ्थ नंबर की मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे आ गया लिस्ट के अंदर। तो ये रैंक वाइज हमने लार्ज वैल्यू को निकाल लिया। तो इस प्रकार से हम लार्ज फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब हमें मिनिमम वैल्यू निकालनी है कि इस टोटल के अंदर जो सबसे मिनिमम नंबर है उसे निकालना चाहते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले minimum formula M I N min use करेंगे। ब्रैकेट स्टार्ट नंबर को सिलेक्ट और फिर क्लोज करके एंटर बटन दबा देंगे। तो इसके अंदर जो सबसे मिनिमम वैल्यू है वो यहाँ पे आ जाएगी, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। हमें उसके बाद सेकंड हाईएस्ट जो मिनिमम मिनिमम वैल्यू है, जो दूसरे नंबर पे कम वैल्यू है, फिर थर्ड नंबर पे जो कम वैल्यू है, फिर फोर्थ नंबर पे उसको निकालना है। तो उसके लिए हम स्मॉल फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इसको सिलेक्ट किया। स्मॉल ब्रैकेट स्टार्ट जो भी डेटा उसको हमने सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज सेमी कॉलन जो भी रैंक देना है, हमें सेकंड नंबर के निकालना है तो हमने सेकंड जहाँ पे टू लिखा था उसको सिलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज एंटर बटन दबा दिया। तो यहाँ पे इसकी जो मिनिमम वैल्यू है वो यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस पर हमने डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद जितने भी नीचे की वैल्यूज हैं, तीन, रैंक थ्री, फोर, फाइव, इन सब का यहाँ पे मिनिमम वैल्यू यहाँ पे आ गया। अब आप अपने डेटा में से का टोटल करके दिखाएँ जिसकी आईडी और नाम सेम हो। अगर सम निकालने में कोई समस्या हो रही है जिनकी आईडी और नेम सेम है तो सामने दिखाए जा रहे वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सम इफ्स फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। अगर आपको दो कंडीशन के साथ इसको टोटल करना है, जैसे कि जिसका नाम और आईडी दोनों एक जैसा हो उसी का टोटल करके दिखाए, तो इसके लिए यहाँ पे हम सम इफ्स फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जैसे कि हमारे पास आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले से डेटा टाइप है, इस डेटा में से हमें चाहते हैं जिसका नाम और आईडी एक जैसा हो सिर्फ उसी का टोटल करके दिखाए। तो इसके लिए हम यहाँ पे सम इफ्स फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। हमने यहाँ पे सम इफ्स टाइप किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे हमें किसी एक नाम और जिसकी आईडी सेम हो उसका हमें जो टोटल है इनमें से उसका टोटल करके दिखाए। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, सम इफ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले इक्वल टू सम इफ्स जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने ब्रैकेट को स्टार्ट किया। ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद सम रेंज पूछ रहा है। सबसे पहले सम रेंज जिनमें से आपको टोटल करना है, जिसका आप टोटल करना चाहते हैं, ये हमारा टोटल ऑप्शन है। इस वाले टोटल वाले कॉलम को हमने सेलेक्ट कर लिया। ये हमारा सम रेंज हो गया। पहला कंडीशन यहाँ पे पूछ रहा है रेंज, किसका आपको टोटल करना है। जैसे यहाँ पे आपको नेम रेंज है, इनमें से किसी एक का आपको पर्टिकुलर नेम का आपको टोटल करना है, तो आप उसको उस रेंज को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अब हम क्राइटेरिया देंगे कि इस रेंज में से, इस लिस्ट में से जिसका आप टोटल करना चाहते हैं वो क्राइटेरिया हो जाएगा। हमें आकाश का करना है तो हमने यहाँ पे आकाश सेलेक्ट कर लिया। कंडीशन हमारा वन वन हो गया, सेमी कॉलन। अब हम यहाँ पे सेकंड कंडीशन लगाएंगे। यहाँ पे रेंज टू, रेंज टू हमारे यहाँ पे आईडी होगा, क्योंकि हम आईडी को सिलेक्ट कर रहे हैं, जिसका नेम और आईडी एक जैसे हो उसी का टोटल करके दिखाए। हमने आईडी वाला ऑप्शन को सिलेक्ट किया, रेंज टू हमारा ही हो गया, सेमी कॉलन। फिर क्राइटेरिया, क्राइटेरिया में आप जो भी आईडी होगा उस आईडी को आप देंगे यहाँ पे, जैसे कि वन टू थ्री हमने इसको सेलेक्ट किया और ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। तो इसका मतलब जो आकाश है जिसकी आईडी वन टू थ्री है उसका टोटल यहाँ पे करके दिखाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आकाश वन टू थ्री यहाँ पे दो बार है, और इन दोनों का जो टोटल वैल्यू होगा उसको यहाँ पे सम करके इसका वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से अगर आप बाकी सबको निकालना है, जैसे कि अरुण, सूरज, सचिन, इनका, तो इनको भी यहाँ पे जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे तो ये नीचे कॉपी डाउन हो जाएगा, इन सब का वैल्यू ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि इन सभी का ये एक ही आईडी का नाम है। जैसे कि अरुण, अरुण की आईडी सेम एक मैच कर रहा है तो इसका टोटल जो होगा, जो सिंगल वैल्यू होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। इसी प्रकार से सचिन, सचिन इस लिस्ट में दो है लेकिन उनकी आईडी एक ही मैच कर रही है तो उसका टोटल यहाँ पे बताएगा। तो इस प्रकार से आप सम इफ फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपने डेटा में से उनको काउंट करके दिखाएं जिनका नेम और आईडी एक ही हो। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि इनको कैसे काउंट करेंगे। आइए वीडियो की मदद से काउंट इफ्स फॉर्मूला के बारे में जानते हैं कि इससे क्या होता है। अगर हमें इनमें से नेम और आईडी में से सेम काउंट करना है कि जिसका नेम और आईडी एक जैसा हो वो कितनी बार यहाँ पे आ रहा है। अगर दो कंडीशन के साथ हमें कुछ भी चीज़ काउंट करना हो तो इसके लिए हम काउंट इफ्स फार्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले हमने equal to count ifs type करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे काउंट इफ्स टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया।
पहला यहाँ पे रेंज आ रहा है, रेंज वन, जो कंडीशन वन होगी। हमें यहाँ पे जो नाम टाइप किसी मान लीजिए जैसे कि आकाश है और उसकी आईडी वन टू थ्री है, वो कितनी बार यहाँ पे रिपीट हो रहा है तो हमें उसे करना है, इसलिए रेंज वन पहले नेम वाले ऑप्शन को हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जो पहला हमारा रेंज वन है वो नेम का होगा, उसको हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हमने इसे सेलेक्ट किया, फिर क्राइटेरिया देंगे कि किसे आप सर्च करना चाहते हो, किसे आप काउंट करना चाहते हो, क्राइटेरिया इस रेंज के अंदर उसे हम सेलेक्ट करेंगे। सेमी कॉलन लगाया और उस नेम को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जो क्राइटेरिया वन है, यहाँ पे हमने पहले से नेम लिखा था, यहाँ पे आकाश को सेलेक्ट किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर से सेमी कॉलम लगाएंगे। अब यहाँ पे रेंज टू, रेंज टू जो आईडी वाला ऑप्शन है इसको कॉलम को सेलेक्ट करेंगे। ये हमारा सेकंड कंडीशन है, हमने इसको सेलेक्ट किया। अब इस आईडी में से जो नाम और आईडी सेम होना चाहिए उसको काउंट करके बताएं, तो क्राइटेरिया टू है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। पहले हमने यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया, सेमी कॉलन लगाने के बाद जो क्राइटेरिया, क्राइटेरिया टू है वो हमने आईडी यहाँ पे एक आईडी दे दी यहाँ पे वन टू थ्री। तो अभी यहाँ पे एक नेम और एक आईडी, जो आकाश जिसकी आईडी वन टू थ्री है उसको यहाँ पे काउंट करके बताएगा। यहाँ पे टोटल टू आंसर आ गया। इस लिस्ट के अंदर आप देख सकते हैं तीन बार आकाश है, लेकिन उस तीनों की आईडी अलग-अलग है। यहाँ पे दो आकाश है जिनकी आईडी सेम है, इसलिए यहाँ पे टू आ गया, क्योंकि हमने यहाँ पे कंडीशन दिया था आकाश नेम सेम होना चाहिए और आईडी सेम होना चाहिए, उसे काउंट करके बताएं। बाकी हमने यहाँ पे ड्रॉप डाउन किया तो उन सब का आंसर आ गया, जैसे कि अरुण का वन, सूरज वन, सचिन वन, इन सभी का, क्योंकि ये सभी एक एक आईडी, इनका नाम और आईडी सेम है तो ये एक बार काउंट होगा, तो यहाँ पे इनका वन वन आ गया। लेकिन आकाश दो बार यहाँ पे है जिसकी आईडी सेम है, तो यहाँ पे टू आ गया। तो इस प्रकार से आप काउंट इफ की मदद से आप दो कंडीशन के साथ में आप काउंट कर सकते हैं। अब आप कोई एक चित्र को बनाएं और फिर उस पर फॉर्मेटिंग करके दिखाएं। आइए वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से कोई ड्राइंग को ड्रॉ करते हैं और उसके अंदर फॉर्मेटिंग करना सीखते हैं। सबसे पहले हमने एक ड्राइंग टूलबार में से किसी भी शेप को हमने ड्रॉ किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं हमने इसको ड्रॉ किया।
अब हमें इसके अंदर फॉर्मेटिंग करना है। फॉर्मेटिंग करने के लिए जो line and filling tool bar का ऑप्शन होता है, जब भी आप कोई ड्राइंग इंसर्ट करेंगे, ड्राइंग बनाएँगे तो line and formatting tool bar automatic यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ से आप उसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। हमने यहाँ पे इसके लाइन को चेंज किया, आउटलाइन को। अगर इसके अंदर कलर फिल करना है तो कलर वाले ऑप्शन पे जाके इसके अंदर कोई भी कलर कर सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग। इसके अंदर कोई भी डिजाइन या कोई भी कलर कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप किसी भी इमेज को ड्रॉ करके अपनी सीट पे उसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अब आप इन चित्रों को रोटेट करके दिखाएँ और बताएँ कि यह कितने प्रकार से रोटेट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से किसी इमेज को रोटेट करना सीखते हैं कि उसे रोटेट कैसे करते हैं। इससे हमें रोटेट करना है। हमने इस, इसको सेलेक्ट किया, फॉर्मेट पे क्लिक किया, फ्लिप पे गए, रोटेट वर्टिकली पे क्लिक किया तो ये वर्टिकली रोटेट हो गया। अगर इसे हॉरिजॉन्टली रोटेट करना है इसको सेलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट पे जाएँगे, फ्लिप ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, फ्लिप हॉरिजॉन्टली पे क्लिक करेंगे, ये फिर से रोटेट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप किसी भी इमेज को आप रोटेट कर सकते हैं, किसी भी क्लिप आर्ट को आप रोटेट कर सकते हैं। अब आप सभी इन चित्रों के एक ग्रुप में बनाकर दिखाएँ और बताएँ कि ऐसा करने से क्या होता है। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से ग्रुपिंग करना सीखते हैं कि दो इमेज को एक साथ कैसे ग्रुप करते हैं। यहाँ पर आप पहले देख सकते हैं हमने एक इमेज को बनाया हुआ है, एक शेप को ड्रॉ किया है, एक और शेप को हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक और शेप को ड्रॉ किया। अगर आप इसके अंदर फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं तो आप कोई भी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। हमने यहाँ पे एक इमेज को, एक और इमेज को यहाँ पे ड्रॉ किया। अब इसको एक साथ सेलेक्ट कर लें। जब तक आप दोनों इमेज को एक साथ सेलेक्ट नहीं करेंगे तब तक उस पर ग्रुपिंग नहीं कर सकते हैं। इसके लिए शिफ्ट बटन को प्रेस करके रखें और दोनों इमेज को सेलेक्ट कर लें। फॉर्मेट पे क्लिक करें, ग्रुप पे क्लिक करें और ग्रुप ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। अभी इसका ग्रुप बन गया है। जब भी आप इस पर बाहर क्लिक करेंगे, इनमें से किसी भी एक ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे तो ये दोनों ऑब्जेक्ट एक साथ सेलेक्ट होगा। जब इसको आप मूव करेंगे तो दोनों ऑब्जेक्ट एक साथ मूव होगा, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर इसके अंदर कोई भी आप फॉर्मेटिंग करेंगे, किसी एक इमेज के अंदर फॉर्मेटिंग करेंगे तो ऑटोमेटिक दोनों इमेज के, के अंदर सेम फॉर्मेटिंग होगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर आपको ग्रुप से बाहर आना है तो फॉर्मेट पे क्लिक करें, ग्रुप पे क्लिक करें और अनग्रुप पे क्लिक कर दें, तो इससे आप बाहर आ जाएँगे। अब आप देख सकते हैं दोनों इंडिविजुअल सेलेक्ट हो रहे हैं, अलग-अलग सेलेक्ट हो रहे हैं, एक, एक साथ सेलेक्ट नहीं हो रहे हैं। तो इस प्रकार से आप ग्रुपिंग कर सकते हैं।
अब आप अपने डेटा की हेडिंग को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करके दिखाएँ और याद रहे कि ये सभी सेंटर अलाइनमेंट में हो। आइए वीडियो को देखकर बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करना सीखते हैं। आप जिस लाइन या जिस कॉलम के, जिस कॉलम या रो को आप बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जो फर्स्ट रो है हमने उसको सेलेक्ट किया। अब हमें इसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करना है तो इसके लिए फॉर्मेटिंग बार में जाना है। यहाँ पे भी लिखे ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे आपको जो भी टेक्स्ट लिखा है बोल्ड हो जाएगा। आई लिखे ऑप्शन पे सेलेक्ट करेंगे, इटैलिक हो जाएगा। यू लिखे ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, वो अंडरलाइन हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो अब ये बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन तीनों इस पे हो गया जो हमने रो सेलेक्ट किया था। अगर इसके अलाइनमेंट को चेंज करना चाहते हैं, इसको आप सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप सभी को फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करना है। फॉर्मेट पे हम क्लिक करेंगे। फॉर्मेट पे क्लिक करने के बाद अलाइनमेंट और सेंटर को सिलेक्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं जो भी टेक्स्ट लिखा है या नंबर लिखा है वो सेंटर अलाइनमेंट में आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और अलाइनमेंट को आप सेट कर सकते हैं। अब आप इस फाइल को सेव करें। अब दूसरी सीट पर जाएं और कुछ डेटा को टाइप करें। अब आप सभी एक कॉलम में कुछ नंबर्स जैसे कि one double two zero double two double three two zero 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 three two two three two nine double three two three one value को टाइप करें और बताएं कि कौन-कौन से इवन वैल्यू हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं इवन कैसे निकालते हैं कि कोई वैल्यू इवन है या नहीं। इसके लिए सबसे पहले जो हमने यहाँ पे डेटा टाइप किया है, हम दूसरी सीट पे जाएंगे। जो नंबर्स आपको दिए जा रहे हैं उस नंबर को यहाँ पे टाइप करेंगे। फिर उसके आगे हम यहाँ पे इवन लिखेंगे क्योंकि हमें इवन वैल्यू फाइंड करना है। फिर उसके बाद जो आपको नंबर दिए जा रहा है, जो आपको नंबर दिखाया जा रहा है, वो नंबर आप यहाँ पे टाइप करेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं, आपको भी ये नंबर टाइप करना है। इनका हमें इवन वैल्यू निकालना की जानना है कि ये इवन वैल्यू है या नहीं है। तो हम यहाँ पे नंबर टाइप किया twelve twenty twenty two twenty three twenty thousand three double two Three two three three two three two nine three three two three one. तो हमने ये नंबर टाइप किया, आप इसे देख के आप भी अपनी सीट पे टाइप करें। फिर हमें चेक करना है ये वैल्यू इवन है या नहीं। इक्वल टू इवन की फॉर्मूले से जो ओड वैल्यू होता है उसे इवन में कन्वर्ट कर देता है। ये ऑलरेडी इवन है तो इसी यहाँ पे 220 आ गया। हमें यहाँ पे ये जानना है कि ये इवन है या नहीं है, इसके लिए हम दूसरा फॉर्मूला यूज़ करेंगे। इसके लिए हम इज़ इवन फार्मूला का उपयोग करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे equal to is even bracket को स्टार्ट, जो वैल्यू उस वैल्यू को सिलेक्ट कर लेंगे। फिर ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद आपको एक बार एंटर बटन प्रेस करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ट्रू लिखा हुआ आ गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रू लिखा हुआ आ गया, क्योंकि ये ट्रू है, ये इवन वैल्यू, इसलिए यहाँ पे ट्रू लिखा हुआ है। राइट साइड पे यहाँ पे क्लिक करें और इस पर डबल क्लिक कर दें। जितने भी नंबर्स हैं उन सभी नंबर्स का यहाँ पे वैल्यू आ जाएगा कि कौन कौन सी ट्रू है और कौन सा फॉल्स है। जो भी वैल्यू इवन है वहाँ पे ट्रू लिखा हुआ आ जाएगा, जो वैल्यू ओड है वहाँ पे फॉल्स लिखा हुआ आ जाएगा। अब आप 23, 53, 42, 56, 34, 23, 76, 88 इनका एलसीएम और जीसीडी नंबर को निकाल कर दिखाएँ। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं एलसीएम और जीसीडी का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से एलसीएम और जीसीडी निकालना सीखते हैं। सबसे पहले जो नंबर दिया गया है उस नंबर को यहाँ पर टाइप करें। जिस नंबर का भी आपको एलसीएम निकालना है या जीसीडी निकालना है वो नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। पहले हमने 23, 53, 42, 56, 34, 76, 88 हमने ये नंबर टाइप किया। अब हमें इसका एलसीएम निकालना है। हमने पे एलसीएम टाइप किया, हमें इस नंबर का एलसीएम फाइंड आउट करना है इन सभी नंबरों का जो नंबर हमने यहाँ पे टाइप किया है। जहाँ पर भी आप एलसीएम निकालना चाहते हैं उस सेल पे आप जाएँ, वहाँ पे इक्वल टू टाइप करें।
क्योंकि कोई भी फॉर्मूला हम लिखते हैं तो सबसे पहले हम इक्वल टू टाइप करते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू टाइप किया एलसीएम ए एलसीएम हमने यहाँ पे टाइप किया। ब्रैकेट को स्टार्ट अब इन सभी नंबर को हम सिलेक्ट कर लेंगे। क्योंकि हमें इन सभी नंबर का एलसीएम निकालना है, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन दबा दिया। तो यहाँ पर आप देखते हैं ये जो नंबर आया है, ये इसकी, ये एलसीएम आ गया, ये इसका आंसर है। अब हमें जीसीडी निकालना है। इसके लिए इक्वल टू जीसीडी यहाँ पे टाइप किया हमने। ब्रैकेट को स्टार्ट किया। जितने भी नंबर्स हैं उन नंबर्स को हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर बटन को प्रेस करेंगे। तो इनका जो भी जीसीडी होगा, जो भी आंसर होगा, कॉमन नंबर होगा, वो इनमें आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप एलसीएम और जीसीडी निकाल सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अब आप सभी अपने फ़ाइल को सेव करें और फिर अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें।